एक्टोपिक प्रेगनेंसी जो है ये महिलाओं में बहुत ही, यानी ये भी एक प्रकार से कॉमन होता जा रहा है कि ये गर्भ जो है कहीं भी किसी भी अंग में जो है ठहर जाता है और वो जो है खतरनाक स्थिति पैदा कर देता है, माताओं के जान पर आ पड़ती है। तो इसलिए जो है इसे जो है निकाल बाहर करना, एबॉर्शन पैदा करना कहीं भी, क्योंकि जो इस प्रकार के सेल्स होते हैं कई जगह होने के कारण ऐसा गड़बड़ी होती है। तो इसलिए जो है इसमें भी देखो प्राकृतिक चिकित्सा, योग चिकित्सा में जब भी गर्भ धारण करने की स्थिति आती है और नेचुरल, तो उसकी तैयारी पहले से ही कर देनी चाहिए। यानी जब गर्भाधान करना चाहते हो उसके एक डेढ़ महीना पहले से दो तीन बातों का ध्यान रखो और सब जगह एक ही फार्मूला लागू होगा हर रोग में। प्रॉपर डाइट होना चाहिए, प्रॉपर एक्सरसाइज होना चाहिए, प्रॉपर मेंटल एटीट्यूड होना चाहिए, प्रॉपर रेस्ट होना चाहिए। और इसमें जो है डाइट में विशेष रूप से अपने खान पान को नेचुरल रखो और एक फार्मूला हमेशा याद रखो, no confectionery food, no process food. और उसकी संख्या एक दो नहीं है, सैकड़ों प्रकार की होते हैं। बिस्कुट, ब्रेड, जैम, जेली, ये सब उसी के प्रकार हैं। रेड मीट से लेकर के बहुत सारी चीजें, तो इन सब का प्रयोग नहीं होना चाहिए। सब्जियों का रस पिया करो। सब्जियों के रस में विशेष रूप से आपके गाजर है, चुकंदर है, लौकी है, पालक है, टमाटर है, इन सारे सब्जियों का रस आपके लिए बहुत उपयोगी होता है। स्प्राउटेड लिया करो, अंकुरित मूंग, मोठ, मसूर, दूध, नारियल, नारियल का पानी जहाँ मिलता है, नो तली भुनी चीज़ें, no fast food, no junk food. तो ये सब चीज़ें आप प्रयोग करोगे और उसके पहले कुछ चिकित्सा ले सकते हो जिसमें कोल्ड हिप बाथ ये, और प्रेगनेंसी के दौरान भी कोल्ड हिप बाथ लेने से बहुत अच्छा जो है। और इसका प्रयोग हमने सर्वप्रथम अपने श्रीमती जी पर ही किया था और ऐसे डिलीवरी हुई कि पता ही नहीं चला कि कब डिलीवरी हो गई। बस ये है कि नेचुरल फूड हमारा होना चाहिए और नेचुरल एक्सरसाइज भी होना चाहिए। तीन सारे प्रक्रियाओं से आप जो है ना, आप जो है नॉर्मल गर्भ धारण करने में सहायता आपको मिलेगी और जांच भी कराते रहिए।